नमस्कार, मैं Yog Guru Rajesh. Gas की समस्या एक बहुत बड़ी समस्या है और हर व्यक्ति को गैस की प्रॉब्लम किसी को कम या किसी को ज़्यादा रहती है। यदि हम इसके कारणों को देखते हैं तो भोजन का समय पर न खाना, कभी आप 12 बजे भोजन करते हो, कभी 3 बजे भोजन करते हो, इससे हमारा पाचन तंत्र प्रभावित हो जाता है और हमें गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होने लगती है। तो भोजन को आप समय पर करें। दूसरा बड़ा कारण है भोजन को ठीक से चबा चबा कर न खाना। आप तनावपूर्ण स्थिति में जब भोजन करते हो, आप स्पीड से भोजन करते हो, तो जो काम आपके दांतों का था वो आंतों को करना पड़ता है। इससे भी आपका पाचन तंत्र कमजोर पड़ता है और आपको गैस, acidity जैसी प्रॉब्लम होने लगती है। दूसरा, आप जब भोजन करते हो तो बातें करते हुए जब आप भोजन करते हो उससे भी पेट में गैस की प्रॉब्लम बढ़ने लगती है। उससे आपका भोजन आप खाते थोड़ा है लेकिन पेट ज़्यादा फूल जाता है और कई बार तो सुबह का खाया हुआ भोजन शाम तक ऐसा रहता है जैसे कितना भोजन आपने किया हो। तो इन सब समस्याओं से बचने के लिए आप इन सब कारणों को दूर करें, शांत होकर भोजन करें, चबा चबा कर भोजन करें और भोजन करते समय बातें ना करें। आज मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको एक आसन बताऊंगा। योग में एक ही आसन जो आपके पेट की गैस की समस्या को पूरी तरह से ठीक कर सकता है। देखिए, आसनों की श्रृंखला में बहुत सारे आसन हैं पेट के लिए, लेकिन आपको yoga teacher तो नहीं बनना है, आपको अपने पेट की गैस का समाधान करना है। तो आप एक आसन ध्यान से आज सीखेंगे, मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बताऊंगा कि आपके किचन में जो औषधियों का भंडार है, जिन्हें आप मसाले कहते हैं, दरअसल में वो मसाले नहीं हैं, वो सब औषधि हैं। ayurved में जितने भी जो खाद्य पदार्थ हैं उनको औषधि कहा जाता है, मसाला नहीं कहा जाता। मसाला जो शब्द है ये फारसी शब्द है और हमारे भारत में जो है ये कुछ सालों से जो है आया है, नहीं तो इससे पहले औषधि ही कहा जाता था। तो आपके किचन में जो औषधि है उसमें अजवाइन, आपके सबके रसोई घर में अजवाइन होगी, तो आप 50 ग्राम आप अजवाइन लें और 50 ग्राम ही आप सौंफ, देसी सौंफ, आप इसको तवे पर रोस्ट कर लें, थोड़ा भून लें, हल्का भूनें, ज़्यादा नहीं भूनें, और उसमें अपने स्वाद अनुसार लगभग 25 ग्राम काला नमक आप मिक्स करके डब्बे में भर कर रख लीजिए अपने डाइनिंग टेबल के ऊपर। और जब भी आप खाना खाते हैं, आप खाने के बाद आधा चम्मच गर्म पानी के साथ ये पाउडर, सौंफ, अजवाइन और काला नमक, इसका पाउडर आप ले लें तो आपकी गैस की प्रॉब्लम में आपको बहुत ही जल्दी राहत मिलेगी। 3 दिन के अंदर ही आप पाएंगे अपनी गैस की प्रॉब्लम से मुक्ति। तो अब मैं आपको आसन दिखाने जा रहा हूं, कौन सा आसन आपको करना है। आसन आपको करना है पवन मुक्तासन। पवन मुक्तासन में कैसे करेंगे आप ध्यान से देखिए। आप सीधे पीठ के बल लेट जाएंगे, दोनों पैरों को मिलाएंगे, दोनों हाथ थाइज के बराबर में रखेंगे। श्वास लेते हुए धीरे धीरे दोनों पैरों को उठाएं। आसन को सही विधि से करें, घुटनों को मोड़ें, दोनों हाथों से अपने लॉक करें, पेट को पूरा दबाएं अपनी थाइज से। अब जिन्हें गर्दन में पेन रहता है वो केवल इसी प्रकार से दबाव दें। जिन्हें गर्दन में पेन नहीं है उनको अपने अपर बॉडी को उठाना है। श्वास को बाहर छोड़कर पूरा रखें, इस प्रकार से उठाएंगे, चिन को टच करें घुटनों से, इस प्रकार से टच करें, फिर वापस श्वास भरें, पैरों को सीधा करें और धीरे धीरे पैरों को नीचे ले आएं। अपनी कोलन के ऊपर, इंटेस्टाइन के ऊपर पूरा दबाव बनाएंगे। कुछ समय होल्ड करके रखें, लगभग 2 मिनट आप एक बार होल्ड करें। इस आसन को आप 3 से 5 बार जरूर करें, मतलब 10 मिनट आप ज़रूर अपने पेट के ऊपर दबाव बनाएं। तो ये आसन आप प्रतिदिन सुबह खाली पेट करें, सावधानी के साथ करें। एक ही आसन आपके पेट की समस्या को पूरी तरह से ठीक कर सकता है यदि आप पूरे विश्वास से करें। आपके लाखों रुपए की दवाइयाँ जो आप खाते रहते हैं, सुबह सुबह एंटी एसिड खाना पड़ता है आपको, तब आपका पूरा दिन निकलता है। इन सारी दवाइयों से आपको छुटकारा मिल जाता है, आपको पेट की गैस से पूरी तरह छुटकारा मिल जाता है। साथ में एक एक्यूप्रेशर पॉइंट पे अगर आपको गैस बन गई तो आप क्या करें, आप अपने हाथ को इस प्रकार से एल शेप में लाएं और जो आपके बीच का जो पार्ट है इसको आप ऐसे यहाँ से प्रेस करें, 30 से 40 बार इसको आप प्रेस करें। इसी प्रकार दूसरे हाथ को भी प्रेस कर लीजिएगा आप।
एक ये आपने पॉइंट को दबाना है। दूसरा पॉइंट, आप अपने जो स्टमक का भाग है उसको यहाँ पर अपनी उंगलियों को रखें और धीरे धीरे ऐसे क्लॉकवाइज, हल्के प्रेशर के साथ, तेज प्रेशर नहीं देना है, इस प्रकार से क्लॉकवाइज फिर एंटी क्लॉकवाइज। इसको भी आप 30 से 40 बार क्लॉकवाइज, 30 से 40 बार एंटी क्लॉकवाइज। तो इन उपायों को आप करिए और आप पाएंगे पूरी तरह से गैस की प्रॉब्लम से मुक्ति। 3 दिन में ही आपको बहुत अधिक लाभ होने लग जाता है। 3 दिन में आपकी गैस की प्रॉब्लम ठीक होने लग जाती है। तो इस वीडियो को आप अधिक से अधिक Share करें और स्वस्थ समाज के निर्माण में अपना सहयोग करें। आप हमारे चैनल को Subscribe भी करें, फॉलो करें, ताकि आपको योग ayurved से संबंधित जानकारियाँ मिलती रहें। आप सभी लोग स्वस्थ रहें, निरोग रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ ओम शांति।